अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाही।
अस्सलाम वालेकुम और मैं हूँ नाज़।
कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं सिंपल एंड इजी टेस्ट में बेस्ट Matar Pulao. और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं Matar Pulao.
Matar Pulao बनाने के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम बासमती राइस लिया है और इसे आधे घंटे पहले हमने भिगो कर रख दिया था और इसका पानी हमने नितार लिया है। Matar Pulao बनाने के लिए हमने यहाँ पर डेढ़ कप मटर लिए, एक बड़ी प्याज लेके हमने इस तरह स्लाइस में कट कर ली और कुछ बघार के लिए खड़े गरम मसाले लेंगे। सात से आठ लौंग, वन सिनेमन स्टिक, क्वार्टर स्पून साजीरा, दो बड़ी इलायची, हाफ स्पून ज़ीरा लिया है, हाफ स्पून काली मिर्च और दो बादियान के फूल। सूखे मसाले ऐड करेंगे, वन स्पून धनिया पाउडर, हाफ स्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ स्पून हमने यहाँ सौंफ का पाउडर लिया, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। नमक पर टू टेस्ट। हम इसमें कुछ मसाले ग्राइंड करेंगे Matar Pulao के लिए। हमने सात से आठ जवे ले लिए लहसुन के, एक अदरक का टुकड़ा ले लिया है, एक छोटी प्याज लेके हमने इस तरह कट कर लिए और हमने चार से पाँच हरी मिर्च ली है, तीखी वाली हरी मिर्च है। मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम ये तमाम मसाले ग्राइंड कर लेंगे। सारे मसाले हमने ग्राइंड कर लिए, इससे बहुत अच्छा Matar Pulao का टेस्ट आता है। पुलाव बनाने के लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यहाँ पर हमने हाफ कप ऑयल लिया है। ऑयल को गरम कर लेंगे और इसमें सारे खड़े गरम मसाले ऐड कर देंगे। गरम मसालों को हल्का सा फ्राई करेंगे, बस हमें हल्का ही फ्राई करना है मसालों को। स्लाइस की हुई प्याज ऐड कर देंगे। प्याज को हमें लाइट गोल्डन ब्राउन करना है, डार्क ब्राउन नहीं करना है, बस लाइट गोल्डन ब्राउन करेंगे प्याज को। आप हमारी ट्रिक से एक बार ज़रूर Matar Pulao बना के देखिएगा, इंशाल्लाह आप बार बार इसी ट्रिक से बनाना चाहेंगे और ये बहुत टेस्टी और यमी बनता है। फ्लेम को हमने हाई रखा है, हाई फ्लेम पे हम प्याज़ों को गोल्डन करेंगे। प्याज लाइट गोल्डन हो चुकी, बस इससे ज़्यादा हमें गोल्डन नहीं करना है। ज़्यादा गोल्डन करने से पुलाव का कलर चेंज हो जाएगा। अब इसमें हम मटर ऐड कर देंगे। मटर को ऑयल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। ऑयल में अच्छी तरह से फ्राई करने से मटर जल्दी टेंडर हो जाती है, इसे अलग से टेंडर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती मटरों को। मटर ऑयल में अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है। अब हम इसमें ग्राइंड करे हुए सारे मसाले ऐड कर देंगे और मसालों को अच्छी तरह से हमें भून लेना है। फ्लेम को हाई रखा है, हाई फ्लेम पे हमें भूनना है मसालों को अच्छी तरह से। अदरक, लहसुन, प्याज, हरी मिर्च अच्छी तरह से भून लेंगे।
अभी मटरों का सीज़न चल रहा है, आप इस ट्रिक से एक बार ज़रूर Matar Pulao बना के देखिएगा, बहुत टेस्टी और यमी बनता है। अब हम इसमें सारे सूखे मसाले ऐड कर देंगे। मसालों को भी मिक्स करेंगे। मसाले अच्छी तरह से मटर में मिल जाए इसलिए थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, वन स्पून, और अच्छी तरह से भून लेंगे एक मिनट के लिए। बस एक मिनट ही हमें भूनना है। मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं, ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। अब यहाँ पर हम तीन गिलास पानी ऐड कर देंगे। पानी हमें बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है और पानी को हम बॉईल आने देंगे। पानी में बॉईल आ चुका है। अब हम भीगे हुए चावल ऐड कर देंगे और चावलों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमने एक गिलास पानी और ऐड किया है। पानी चावलों के एक इंच ऊपर ही रखना है, ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है। इससे बहुत अच्छा खिला खिला पुलाव तैयार होता है। हाई फ्लेम पर पाँच से सात मिनट कवर करके चावलों का पानी ड्राई कर लेंगे। हाई फ्लेम पे चार से पाँच मिनट हो चुकी है। एटी परसेंट चावल कुक हो चुके हैं और पानी भी ड्राई हो चुका है। बस थोड़ा सा ही ट्वेंटी परसेंट ही पानी बचा है। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करके फ्लेम को लो कर देंगे। चार से पाँच मिनट तक हम लो फ्लेम पे दम पे लगा देंगे कवर करके। लो फ्लेम पे चार से पाँच मिनट हो चुकी है। माशाल्लाह पूरी तरह से पुलाव दम पे आ चुका है और पूरी तरह से पुलाव कुक हो चुका है। आइए इसे प्लेटिंग कर लेते हैं। खुशबूदार खिला खिला Matar Pulao.
लीजिए बनके तैयार है सिंपल एंड टेस्टी Matar Pulao. आप इसे रायते और ग्रीन चटनी के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही मज़े का लगता है। Thanks For Watching. अपनी दुआओं में हमें याद रखिएगा। शाही को
और नाज को इजाज़त दीजिए।
अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।